दो सितंबर, एक ऐसी तिथि जो भारत के इतिहास में दर्ज की जा सकती है। इस दिन भारत की ब्रॉडकास्ट मिनिस्ट्री ने एक अहम ऐप जिसे PUBG कहते हैं, ये ऐप बैन कर दी थी। आज के दिन कई युवाओं के ऐसे वीडियो देखने को मिले हैं जिसमें वो PUBG के बैन होने से शोक मना रहे हैं। खैर, मैं हूँ राहुल तिवारी और आप देख रहे हैं Arth Parkash TV. भारत ने राष्ट्रीय सुरक्षा का हवाला देते हुए लोकप्रिय गेमिंग ऐप PUBG समेत 118 मोबाइल ऐप्स को बंद कर दिया है। इससे पहले जून में उनसठ ऐप और जुलाई में सैंतालीस चीनी मोबाइल ऐप्स पर प्रतिबंध लगा दिया था। PUBG का सबसे बड़ा बाज़ार भारत था। एक रिपोर्ट के अनुसार PUBG को अब तक लगभग सतारह दशमलव पाँच करोड़ लोगों द्वारा इंस्टॉल किया गया है। ये आंकड़ा भारत का ही है। PUBG बैन होने के बाद से ही PUBG प्रेमियां या लवर कह लो इनको, इनका गुस्सा, पागलपन सोशल मीडिया पर दिखाई दे रहा है। PUBG बैन होने पर कई तरह से सवाल उठाए जा रहे हैं। क्या है वो सवाल, मैं आपको बताता हूँ। PUBG बंद करने के महत्वपूर्ण कारण क्या थे? भारतीय सुरक्षा को कहाँ खतरा था? PUBG चीनी नहीं है, साउथ कोरिया की है। PUBG पहले क्यों बंद नहीं की गई? PUBG के साथ कौन सी ऐप बैन हुई और PUBG बंद होने से किन किन को नुकसान हुआ? आपको बता दें पहले सवाल का जवाब। जहां तक बीते दिनों पहले बात सामने आ रही थी कि PUBG यूजर्स के पर्सनल इंफॉर्मेशन को दूसरों को शेयर कर रहा है, ये भारत सरकार का कहना है। PUBG मोबाइल भारतीय यूजर्स का डेटा कंपनी किसी भी थर्ड पार्टी को दे सकती है। कंपनी का साफ कहना है कि हम किसी भी थर्ड पार्टी को अपना डेटा कलेक्ट और यूज़ करने के लिए दे सकते हैं। हम यह सुनिश्चित करने के लिए जिम्मेदार हैं। और एक दूसरी बात सामने आई कि कुछ ऐप्स के क्लोन प्ले स्टोर और गूगल पर आप देख सकते हैं। इसे देखते हुए भारतीय सरकार ने यह फैसला लिया। अब भारत चीन के बिगड़ते रिश्तों के बीच चीनी चीज़ों का बहिष्कार करना भी लड़ाई का हिस्सा है। बाकी आप खुद समझदार हैं। चलिए बात करते हैं दूसरे सवाल पर। PUBG मोबाइल को लेकर यह बहस लंबे समय से चली आ रही है कि यह चीनी ऐप नहीं, साउथ कोरिया की ऐप है। इसकी वजह यह है कि इस ऐप को बनाने वाली कंपनी ब्लू व्हेल चीन की नहीं बल्कि साउथ कोरिया की है। यह company South Korea Blue Whale Studios की है। PUBG mobile Google Play Store और ऐप स्टोर पर 2018 में रिलीज हुआ था। PUBG वीडियो गेम लगातार पॉपुलर हुई और इस वजह से चीन का सबसे बड़ा video game publisher Tencent Games ने South Korea Blue Whale company में हिस्सेदारी खरीदी और इस गेम को चीन में लॉन्च कर दिया।
PUBG को मोबाइल वर्जन टेसेंट ने ही डेवलप किया। इसके बाद टेसेंट PUBG मोबाइल की पब्लिशर बन गई। तब से अब तक PUBG मोबाइल ओपन करने पर टेसेंट का लोगो आपको दिखाई देता है। चलिए अगले सवाल की ओर मुड़ते हैं। PUBG पहले क्यों नहीं बंद की गई थी? इस पर आपको समझना होगा कि PUBG और PUBG मोबाइल में फ़र्क है, इसके पब्लिशर भी अलग-अलग हैं। PUBG चीनी ऐप नहीं है, ये साउथ कोरिया की ऐप है। इसे ब्लू व्हेल की सहायक कंपनी बैटलग्राउंड ने बनाया था। इसे गेम को शुरुआत में ब्रेडन ने बनाया था, जो कि सन 2000 की जापानी फिल्म बैटल रॉयल से प्रभावित था। शुरुआत में चीन की सरकार ने इस गेम को चीन में खेलने पर प्रतिबंध लगाया था, लेकिन बाद में जब यहाँ की पॉपुलर वीडियो गेम कंपनी ने इसे चीन में लॉन्च किया तो वहाँ की सरकार ने अनुमति दे दी। भारत की ब्रॉडकास्ट मिनिस्ट्री ने सारा मामला समझने के बाद इस गेम को बंद कर दिया। PUBG के साथ और कौन-कौन सी ऐप बैन हुई, इस प्रश्न का जवाब आप मेरे साथ लगी स्क्रीन पर देख सकते हैं और साथ ही डिस्क्रिप्शन में भी हम इसको मेंशन कर देंगे। बढ़ते हैं आखिरी सवाल की ओर। PUBG बंद होने के किन-किन लोगों को सीधा-सीधा नुकसान पहुंचा है? अब यार ये भी कोई पूछने वाला सवाल था। चीन को ही नुकसान पहुंचा है भाइयों, सीधी सीधी कम चीन की कंपनी है, चीन को इसका घाटा लगेगा और चीन को ही इसका साफ तौर पे नुकसान पड़ रहा है। चीन की जो कंपनी है टेसेंट, उसको इसका घाटा लग रहा है। चलिए, PUBG बंद होने की जो खबर थी वो सामने आने के बाद कंपनी की ओर से कई दलीलें सामने पेश की गई। PUBG मोबाइल की प्राइवेसी पॉलिसी भी दूसरे ज़्यादातर ऐप्स की तरह ही है, जो कोई ज़रूरी और गैर ज़रूरी जानकारी यूज़र्स से एक्सेस करती है। PUBG मोबाइल की प्राइवेसी पॉलिसी यह कहती है कि कंपनी के सर्वर भारत में ही हैं और यहाँ के यूज़र्स का डेटा यहीं के सर्वर्स में इकट्ठा किया जाता है। गौरतलब है कि PUBG को कई बार आलोचकों द्वारा बैन करने की गुजारिश की गई। इसे बैन करने को लेकर कई माँ-बाप जिनके बच्चे PUBG खेलते हैं उनकी ओर से सरकारों को चिट्ठियां लिखी गई, सोशल मीडिया पर कई सवाल उठाए गए, आए दिन अखबारों में भी छपा कि कई बच्चों ने अपने माँ-बाप के अकाउंट से इतने पैसे बर्बाद कर दिए। अभी फ़िलहाल खरड़ और चंडीगढ़ में भी बीते दिनों 16 लाख रुपए PUBG में बर्बाद करने की खबर आई थी, जिसको लेकर हमारी Arth Parkash की टीम लोगों तक गई और माँ-बाप से इसके बारे में जाना तो उनका सीधा का सीधा जवाब ये था कि PUBG बहुत बुरा नशा है जो बच्चों के अंदर घर करता जा रहा है, जो बच्चों के दिमाग को सिकोड़ता जा रहा है। इसको मद्देनज़र रखते हुए भारत के कई राज्यों में कई सरकारों द्वारा PUBG को उनके एरिए में बैन कर दिया गया। अब बच्चे अगर खेलना है तो भाई दूसरे राज्यों में जाओ, वहाँ जाके खेलो, ऐसा करते भी थे। पर अब दूसरे राज्यों की तरह भारत सरकार ने भी PUBG को बैन कर दिया है। अब तक के लिए बस इतना ही, फिर लौटूंगा आपके लिए ऐसी ही कुछ दमदार खबरें लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद, दुआ सलाम और स्वस्थ रहिए।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।